हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? I am very sure आप सब बेहतरीन होंगे। अब बच्चों, इस वीडियो के माध्यम से मैं एक छोटी सी चीज, इनफैक्ट छोटी चीज बट बहुत इंपॉर्टेंट चीज आप सबके साथ साझा करना चाहता हूं। अब बच्चों, कल बहुत सारे स्टूडेंट्स का मैसेज आता है मुझे, या पिछले तीन चार दिन से, पिछले एक वीक में कुछ ज़्यादा ही मैसेज आ रहे हैं, क्योंकि अब एग्जाम्स बहुत पास आ गए हैं। तो बच्चे बोलते हैं कि सर पता नहीं पढ़ाई नहीं हो रही है, कुछ इश्यूज आ रहे हैं, कुछ प्रॉब्लम्स हैं, मन नहीं लग रहा है। सो भाई साहब, कुल मिला के अगर हम सारे रीजंस को देखें या आप लोगों का भी एक बेसिक प्रॉब्लम देखें तो हमारी पढ़ाई नहीं हो पा रही है। सो बच्चों, मैंने बोला कि चलो यार इस बारे में अपन भी थोड़ा सा रिसर्च करते हैं कि जब मैं स्टूडेंट था, सुपान सर जब स्टूडेंट थे, या कोई भी जब स्टूडेंट था तो हम पढ़ क्यों नहीं पाते थे, या पढ़ाई के पीछे मतलब क्यों नहीं, रीजन क्या होते थे जिसके कारण हम पढ़ाई ना कर पाए। तो बच्चों, सबसे बड़ा रीजन जो है वो निकल के आता था, सबसे बड़ा रीजन जो निकल के आता था बच्चों, हमारे टाइम पे मोबाइल नहीं था, लेकिन आज के टाइम पे अगर आप देखें तो सबसे बड़ा रीजन निकल के आता है why don't we study. Number one, बहुत सारे रीजन है बट उसमें से एक रीजन है मोबाइल। सो बच्चों, आप देखिए क्या है, जब रिजल्ट आएगा उस दिन सब लोग बहुत खुश होंगे, इनफैक्ट जो पास हो जाएगा वो तो बहुत खुश होने वाला है, बट क्या गारंटी यार कि उस दिन हम भी खुश होने वाले हैं, there is no surety ना। तो आज अगर हमारे पास टाइम है, जब हम पढ़ाई कर सकते हैं, जब हम मेहनत कर सकते हैं, हम कुछ अच्छा कर सकते हैं अपने सुनहरे भविष्य के प्रति, you know, कुछ तो बेहतर कर सकते हैं। सो इस दो कौड़ी के डिवाइस के चक्कर में, इस दो कौड़ी के मोबाइल के चक्कर में मैं क्यों अपना टाइम वेस्ट करता हूं? और बच्चों, ये बहुत, आप देखिए कई मेरे स्टूडेंट्स हैं जो जिनके फोन में इंस्टाग्राम उन्होंने डिलीट कर दिया, उन्होंने व्हाट्सएप रखा है because मैं कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं भेजता हूं मैसेजेस, यूट्यूब रखा हुआ है, बट स्टिल बच्चों, मतलब आप पागलपन देखिए, वो साला अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, मिंत्रा, इस पे दो दो घंटे निकाल देते दिन के। तो बच्चों, सबसे पहली चीज तो ये है बच्चों, अपने मोबाइल को बिल्कुल नोकिया का मोबाइल बना दीजिए, कोई भी ऐप मत रखिए, अमेजॉन हटा दीजिए, फ्लिपकार्ट हटा दीजिए, जितने भी इंस्टाग्राम है, then आपका फेसबुक है, remove all the apps, WhatsApp and this YouTube you can take. अगर आपको यूट्यूब चाहिए तो आप यूट्यूब भी रिमूव कर दीजिए। टेलीग्राम सबसे पहले हटाइए बच्चों, मतलब I don't know बच्चों की टेलीग्राम में कई लोगों को यूजफुल हो सकता है, बट मेरा जो ओपिनियन है, मैंने देखा है कि जितने मेरे बच्चे टेलीग्राम पे ज्वाइंड हैं उन सबकी स्थिति बहुत खराब है। Every day they are into new confusion. Number one.
बच्चों, कल मेरे पास किसी का फोन आया कि you know, uh, sir मेरे जो डैड हैं, मेरे जो पिताजी हैं, उन्होंने मुझे काफ़ी डीमोटिवेट कर दिया है सर, और उस चीज़ के चलते मैं पढ़ाई नहीं कर पा रही हूँ, फैमिली इश्यूज के चलते मैं पढ़ाई नहीं कर पा रही हूँ। अब ये फैमिली इश्यूज के चलते भी बहुत सारे लोग पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं। सर मोबाइल से तो हम पीछे भाग सकते हैं, मोबाइल से तो हम पीछे छुड़ा सकते हैं, but what about this mobile phone, इस mobile phone, sorry, what about the family issues? Family से तो हम नहीं भाग सकते, क्योंकि सर अगर मैं पढ़ाई कर रही हूँ तो मैं, मैं अच्छा कर रही हूँ, बट मेरी फैमिली को इस चीज़ से ही प्रॉब्लम है, they want to get me married, वो मुझे डिस्करेज करते हैं, वो बोलते तेरे से कुछ नहीं होगा, तू ये तू वो। सो भाई साहब, यहाँ पे अगर फैमिली इश्यूज है और अगर आप फैमिली आपका साथ नहीं दे रही है तो अपन उनसे भाग नहीं सकते, लेकिन एक काम कर सकते हैं, एक कान से सुनो और दूसरे से निकाल दो, बस, और कुछ नहीं कर सकते। एक कान से फैमिली की प्रॉब्लम्स को सुनो, या जो भी उनके पास, जो भी आपको वो डांटते हैं, आपको डिस्करेज करते हैं, listen from here, take out from here, बस ये ध्यान रखें। तीसरी चीज बच्चों जो हम सबको बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, मोबाइल, फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट है, बट इनसे दूर रहना है। फ्रेंड्स, ये भी हमारा बहुत, अ, टाइम खराब करते हैं, हमारे मन को बहलाते हैं कि यार नीचे आना, पाँच मिनट बात कर लेते हैं बस, और वो पाँच मिनट आपने बात करना शुरू किया, कहानी हो गई खत्म, आपके दो ढाई घंटे खराब हो गए। ठीक है, एग्जाम के टाइम पे बच्चों, जब मुझे अच्छे से याद है जब मैं एग्जाम देता था और कोई दो मार्क्स का कंसेप्ट मुझे नहीं आता था एग्जाम के पेपर में, अगर मुझे कोई दो मार्क का कंसेप्ट नहीं आता था तो यार मैं सोचता था काश मैंने वहाँ पे टाइम वेस्ट ना किया होता और मैंने ये पढ़ लिया होता। सो, बच्चों समझिए ये कुछ रीजंस हैं। Then बच्चों TV, Amazon Prime, Disney Hotstar, IPL, अगर आप ये सारी चीजें देख रहे हैं तो बच्चों I am very sure कि आप बिल्कुल फेल होने की तैयारी कर रहे हैं। अब आप में से कई बच्चे हैं जो मेरी बात को कटाक्ष करेंगे, you know, कि सर दो घंटे आईपीएल देखने से कुछ नहीं होता। बच्चे दो घंटे आईपीएल देखने से कुछ नहीं होता। मैंने भी फर्स्ट मैच देखा था आईपीएल का, I think it was between Royal Challengers and Mumbai. Virat Kohli is my favourite, आप सबको पता है, तो मैंने उसके लिए मैच देखा था। और बच्चों वो देखने के बाद I did not sleep, मतलब वो दो मैच देखने के दो घंटे तक मेरे दिमाग में आईपीएल ही चल रहा था। सो कहीं ना कहीं मैं दो घंटे लेट हो गया सोने में, दो घंटे लेट हुआ तो उठने में भी दो घंटे लेट हो गया। आप समझ रहे हैं बच्चों, it's not कि आप आईपीएल देखते हैं दो घंटे, it's about you know the influence that IPL creates in your mind. Then you see कि this player was nothing and he was bought for five crore, ten crore, fifteen crore in the IPL. So आपका दिमाग वहाँ चला जाता है यार कि ये बंदा ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, ऐसा है, ऐसा। सो बच्चों हमेशा याद रखना, जितने भी मेरे रैंक होल्डर्स रहे हैं, जितने बच्चों ने मेरे यहाँ से टॉप किया है या जितने बच्चों ने टॉप नहीं किया बट आज बहुत टॉप की पोजीशन पे है, सबके बीच में सिमिलैरिटी यही थी कि बच्चों वो पूरी बाहर की दुनिया से हट गए थे, उनको पता नहीं था दुनिया में क्या हो रहा है। ठीक है। सो बच्चों प्लीज मैं आप सबसे यही कहूंगा, इन सारे इश्यूज को ओवरकम कीजिए, जस्ट अपने गोल पे फोकस कीजिए। बच्चों याद रखिए कि अगर आपने पढ़ाई नहीं की बच्चों, अगर आपने पढ़ाई नहीं की आप पैसे नहीं कमा पाएंगे। अगर आपने पैसे नहीं कमा पाए तो आप एक इज्जतदार लाइफ नहीं जी पाएंगे। अगर आप इज्जतदार लाइफ नहीं जी पाएंगे तो आप अपनी फैमिली की आकांक्षाओं की पूर्ति नहीं कर पाएंगे। फैमिली की आकांक्षाओं की पूर्ति नहीं कर पाएंगे तो फैमिली आपको ठुकरा देगी। और बच्चों फैमिली अपने जब अपनों ने ही ठुकरा, ठुकरा दिया है तो समाज को ठुकराने में टाइम नहीं लगेगा। और बच्चों हम अपने जीवन को एक नरक के भांति बना लेंगे। सो बच्चों कुल मिला के अगर मेरे हाथ में अभी टाइम है, मेरे हाथ में अभी मौका है, सपोर्ट है, पैसे कमाने की टेंशन नहीं है, तो मुझे लगता है कि इस एज में, इस समय पे अपना जो समय है, अपना, अपना ये बहुमूल्य समय है, मुझे लगता है कि पढ़ाई के अलावा किसी दूसरे टाइम काम पे व्यर्थ नहीं करना चाहिए। I am sure कि ये वीडियो आपको हेल्पफुल रहा होगा। Love you so much, God bless you. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने की जरूरत नहीं है, बेल आइकॉन को दबाने की कोई जरूरत नहीं है, वीडियो को लाइक करने की कोई जरूरत नहीं है। बस मैं एक ही चीज चाहता हूं कि जो भी मैं कह रहा हूं अगर आप उसका दस परसेंट भी सीरियस लें, आपका करियर बनेगा। एंड मेरे लिए उस चीज से स्वर्णिम चीज कोई भी नहीं हो सकती कि आप सब लोगों का एक उज्जवल भविष्य बने बच्चों। सो बच्चों उज्जवल भविष्य का करना है हमें शंखनाद। बच्चों याद रखिए, उज्जवल भविष्य का करना है शंखनाद। जब पढ़ाई को हम करेंगे ढेर सारा प्यार। ठीक है बच्चों, लव you so much.